आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। इमरान खान का शांति शांति वाला खेल तो तुरंत से खत्म हो गया। आखिर भारत में बैठक के दौरान क्यों भिड़ गए पाकिस्तान और भारत? तो वहीं दूसरी तरफ UNHRC में श्रीलंका को लेकर भारत ने कर दिया बड़ा खेल। तो वहीं दूसरी तरफ रूस और ब्रिटेन क्या अब जंग की तरफ बढ़ रहे हैं? क्या एक बार फिर दोनों परमाणु युद्ध के लिए तैयार हो रहे हैं? इसके अलावा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। जियोपॉलिटिक्स बहुत तेजी से बदल रही है। दरअसल ब्रिटेन को ऐसा लगता है कि रूस उसके लिए सबसे बड़ा खतरा है और इसकी वजह भी है पीछे में। एक बड़ी रिपोर्ट आई थी 2018 में और उसके बाद 2020 में इस रिपोर्ट को संशोधित करके एजेंसियों ने ब्रिटेन के सरकार को दिया। अब इस रिपोर्ट में ये कहा जाने लगा कि रूस इतना ज्यादा आगे बढ़ चुका है कि ब्रिटेन के अंदर के चुनाव में भी उसके दखल है, तो वहीं वह अपने ही किसी रूसी खुफिया एजेंसी के एजेंट की हत्या 2018 में ब्रिटिश धरती पर कर देता है, दूसरे की करने की कोशिश करता है। इसका सीधा मतलब ये है कि रूस धीरे-धीरे ब्रिटेन के लिए खतरनाक बनता जा रहा है। अब इसके बाद ब्रिटेन ने ये निर्णय ले लिया कि ब्रिटेन 2030 तक अपने परमाणु हथियारों को काफी ज्यादा मात्रा में बढ़ाएगा। अभी 180 है और इसे 260 तक ले जाएगा ताकि आने वाले समय में रूस और चीन से वह निपट सके। अब इससे क्या होगा? इससे एक होड़ लग जाएगी। दरअसल Trump पहले अमेरिका और रूस के बीच में जो संधि थी, स्टार्ट संधि, उसे छोड़ने वाले थे। इस संधि के तहत परमाणु हथियारों को एक सीमित मात्रा में रखने का प्रावधान है, लेकिन बाइडेन ने आने के बाद Trump का यह फैसला पलट दिया। उसके पीछे वजह ये थी कि नाटो की देश भी चाहते थे कि स्टार्ट संधि में अमेरिका बना रहे। इसका मतलब था कि परमाणु हथियारों की होड़ न लगे और एक सीमित मात्रा में ही देश परमाणु हथियार रखे। लेकिन ब्रिटेन अब इससे अलग होते हुए सीधे उसने परमाणु हथियारों की संख्या बढ़ाने की बात कह दी, जिसके बाद रूस ने भी अब खुलेआम ये कह दिया है कि रूस के लिए ब्रिटेन के साथ कोई रिश्ता बचा ही नहीं है और ये रिश्ते लगभग मृत हो गए हैं। माना ये जा रहा था कि रूस कोई सधा हुआ प्रतिक्रिया देगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। रूस ने सीधे-सीधे चेतावनी दे दी। अब इसका सीधा मतलब ये है कि रूस परमाणु हथियारों की होड़ में शामिल होगा और रूस जब शामिल होएगा तो अमेरिका भी शामिल होगा, जिससे दुनिया और खासकर पूरे यूरोप में एक नया तनाव पैदा हो गया है। और रूस और ब्रिटेन के इस बढ़ रहे तनाव ने अमेरिका और उसके नेतृत्व वाले नाटो के लिए एक नई चुनौती खड़ी कर दी है। वैसे जहां ब्रिटेन ने रूस को अपने लिए गंभीर खतरा बताया, तो वहीं बाइडेन ने भी पुतिन को हत्यारा कह के एक संतुलन जो Trump बनाना चाहते थे उसको बिगाड़ दिया है। वहीं दूसरी तरफ UNHRC में आज एक बहुत बड़ा खेल हो गया है और इस खेल का मास्टर भारत बना है। दरअसल श्रीलंका भारत से चाह रहा था कि भारत उसके पक्ष में वोटिंग करे UNHRC में। वहीं भारत के तमिल ये चाह रहे थे कि भारत श्रीलंका के पक्ष में वोट न करे। अब भारत ऐसे में दुविधा में फंस गया। UNHRC में अगर श्रीलंका का समर्थन नहीं करता है भारत तो वह श्रीलंका के साथ दुश्मनी मोल ले लेगा। वैसे तो श्रीलंका खुद में कुछ नहीं है और भारत का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, लेकिन श्रीलंका के पीछे जो चीन खड़ा है वह उसके भूभाग का इस्तेमाल करके भारत के खिलाफ एक बड़ी साजिश रच देगा। वजह साफ थी, यही वजह है कि भारत चीन को कोई मौका नहीं देना चाहता है कि वह भारत के पड़ोसियों का इस्तेमाल भारत के खिलाफ करे। पर अब यहाँ प्रश्न ये उठता था कि अगर श्रीलंका का सपोर्ट कर देता भारत तो अपने ही देश में एक नए विद्रोह की बात उठती। चीन के सामने यह केस नहीं था। जैसे UNHRC में श्रीलंका का मुद्दा उठा, वैसे आपको बता दें श्रीलंका का मुद्दा ये है कि जब लिट्टे और श्रीलंका के बीच में संघर्ष हो रहा था तो आखिरकार लिट्टे, जो कि अलग तमिल श्रीलंका की बात कर रहे थे, वो हारने लगे। हारने के बाद सरकारी सेना श्रीलंका की बहुत ही क्रूरतापूर्वक दमन करती आई और कहा यह जाने लगा कि सरकारी सेना ने बुरी तरीके से बदले की भावना से बदला लिया और मानवाधिकार का जमकर उल्लंघन किया। ये बात जब यूएन में उठी तब श्रीलंका ने ये कहा था कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ है, लिट्टे की तरफ से भी लोग मारे गए, हमारे तरफ से भी लोग मारे गए, ऐसी कोई मानवाधिकार का उल्लंघन वाली बात ही नहीं है। पर यूएन अब ये चाहता है कि इस पे जांच हो। अब जब वोटिंग होने लगी तो श्रीलंका ने भारत से मांग करी कि वह श्रीलंका का साथ दे, तो वहीं चीन पहले से ही श्रीलंका के साथ में खड़ा था। चीन को तो मतलब है नहीं कि उसके देश की जनता क्या कहेगी कि गलत कर रहे हो या सही कर रहे हो, उसे तो बस इस चीज से मतलब है कि कैसे श्रीलंका की जमीन को हड़पना है। अब उसने श्रीलंका के सपोर्ट में वोट कर दिया। इससे क्या होगा कि श्रीलंका के लोग चीन को अपना बड़ा साथी मानेंगे। तो वहीं भारत ने ना हाँ में वोट करा और ना ही ना में वोट करा। भारत इससे अनुपस्थित हो गया। भारत ने वोटिंग से ही किनारा कर लिया। हालांकि वोटिंग से किनारा करने से कम से कम भारतीय तमिल ये नहीं कहेंगे कि श्रीलंका के पक्ष में वोट करा, पर श्रीलंका के पक्ष में पाकिस्तान और चीन दोनों ने ही वोट करा। वैसे श्रीलंका ने इस प्रस्ताव पर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से फोन पर बात की थी। वैसे आपको बता दें, चीन, रूस, पाकिस्तान इन सभी ने श्रीलंका का साथ दिया, लेकिन फिर भी यह प्रस्ताव पारित हो गया है और अब श्रीलंका के ऊपर जांच बैठेगी। तो वहीं दूसरी तरफ पल भर भी नहीं टिक पाया गुब्बारे वाला प्रेम। उन्नीस में आज़ादी मिलने के बाद से ही पाकिस्तान और भारत में पानी को लेकर झगड़ा शुरू हो गया। दरअसल सिंधु जल प्रणाली, जिसमें सिंधु, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज नदियां शामिल है, ये भारत और पाकिस्तान दोनों देशों में बहती हैं। पाकिस्तान का आरोप है कि भारत इन नदियों पर बांध बनाकर पानी का दोहन करता है, जिसकी वजह से पाकिस्तान में पानी कम आते हैं और सूखे के हालात हो जाते हैं। पानी को लेकर दोनों देशों के बीच झगड़ा इतना बढ़ गया, तब उन्नीस सौ उनचास में अमेरिकी विशेषज्ञ और विश्व बैंक की मध्यस्थता में एक सिंधु जल समझौता हुआ 1960 में, जिस पर नेहरू और पाकिस्तान के उस समय के राष्ट्रपति अयूब खान ने दस्तखत कर दिए। अब भारत दो बड़े मेगा प्रोजेक्ट बना रहा है इसके ऊपर, एक 330 मेगावाट का किशनगंगा पनबिजली परियोजना, तो वहीं दूसरा 850 मेगावाट का रातले जल विद्युत परियोजना। भारत का कहना है कि विश्व बैंक के नियमों के अनुसार ही हम इस प्रोजेक्ट को कर रहे हैं, तो वहीं पाकिस्तान का कहना है कि ये गलत है। और भारत और पाकिस्तान के बीच करीब दो साल बाद सिंधु जल समझौता को लेकर आज बैठक हुई। इसके लिए पाकिस्तान के शीर्ष राजनयिकों का एक प्रतिनिधि मंडल दिल्ली के दौरे पर पहुंचा हुआ है। दोनों देश इस समझौते के उल्लंघन को लेकर बैठक में ही एक दूसरे को ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगाने लगे। जहां पाकिस्तान फिर से यह कहने लगा कि इस प्रोजेक्ट को बंद करो, तो वहीं भारत ने सीधे ये कह दिया कि हम किसी भी चीज को नहीं मानेंगे और हम इस प्रोजेक्ट को नियम के तहत बना रहे हैं, इसलिए बनाएंगे। तब पाकिस्तान ने एक बार फिर विश्व बैंक को सामने लाने की बात कही, लेकिन विश्व बैंक ने इस बार सीधे मना कर दिया कि मैं अब तुम दोनों के बीच में नहीं आऊंगा। वैसे आपको क्या लगता है, लाख कोशिशों के बावजूद क्या भारत और पाकिस्तान के रिश्ते कभी अच्छे हो सकते हैं? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।